Hello friends, Bitiya Cooking में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको मठरी बनाना बताएंगे, वो भी मैदे की। तो इसके हम दो कटोरी मैदे को ले लेते हैं और ये मैदे को अच्छे से साफ़ करके लेना है छान के। और फ्रेंड्स, इसमें हम सबसे पहले ऐड करेंगे वो है नमक। आप अपने स्वाद अनुसार नमक ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद हम अजवाइन लेंगे वन टीस्पून और इसको हथेली से इस तरीके से रगड़ते हुए डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर कहीं आप इसमें मिर्ची डालना पसंद करते हैं तो आप डाल सकते हैं। हमने इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाला है हाफ टी स्पून और उसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब हम इसमें मोवा लगा लेते हैं, मतलब हम इसमें ऑयल ऐड कर लेते हैं जिससे कि हमारी मठरी खस्ता बनेगी। आप चाहें तो इसकी जगह घी या डालडा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फिर इस तरीके से हमको ले लेना है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें इसको मिक्स कर लेना है और इतना मिक्स करने के बाद हम इसको दोनों हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इस तरीके से हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है। अगर कहीं आपने हमारी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो फ्रेंड्स देखिए, इस तरीके का लड्डू बन जाए तो समझ लेना कि आपका मोवा सही लगा है। अपना घी या तेल जो भी आपने यूज़ किया है वो सही डला है। तो इसमें हमने वही कटोरी से एक कटोरी पानी ले लिया है और थोड़ा-थोड़ा पानी करके हम इसमें डालते हुए इसका आटा भिगा लेते हैं। मैदे को अच्छे से भिगो लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, इसमें हमारा एक कटोरी भी पानी नहीं लगेगा, दो कटोरी अगर कहीं हमने मैदा लिया है तो आधी कटोरी से ज़्यादा हमें पानी लगेगा, उससे ज़्यादा नहीं लगेगा। थोड़ा-थोड़ा पानी लेकर हम इसको अच्छे से भिगा लेते हैं और ना ही हमें ज़्यादा टाइट रखना है ना ही ज़्यादा ढीला। इसको मीडियम में जितने की हम रोटी बनाते हैं उसी टाइप तरीके का टाइट रखना है हमें। तो फ्रेंड्स देखिए, इस तरीके से हम इसको अच्छे से भिगा लेते हैं। तो इस तरीके से हमें हल्का हल्का पानी डाल के इसको अच्छे से ऐड कर लेते हो। प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो फ्रेंड्स देखिए, हमने आटे को अच्छे से, मैदे को अच्छे से भिगा लिया है, जिसका इस तरीके से डोल बना लिया है। और ये देखिए हमारा बनकर एकदम रेडी हो चुका है। हमने ये बना लिया है और हम आपको पानी दिखा देते हैं। आधी कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा पानी लगा है। हमने दो कटोरी मैदे में इतना कम पानी का यूज़ होता है और इसको अच्छे से हमने अच्छे से भिगा लिया है। आप चाहें तो इसको चार से पाँच मिनट के लिए रख सकते हैं, लेकिन हम डायरेक्ट इसको बनाएंगे। तो फिर इस तरीके से इसको लंबा कर लेते हैं और इसको एक ही साइज़ में हम लोइयाँ तोड़ लेते हैं। तो इतनी बड़ी हम जितनी हम रोटी के लिए लेते हैं उससे बड़ी लोई लेनी है, डबल वाली। और इस तरीके से हमारी पाँच से छः लोई हो चुकी हैं और इनको अच्छे से बना लेते हैं। लोई बना लेते हैं गोलाकार की, जिस तरीके से हम रोटी बनाने के लिए लोई बनाते हैं उस तरीके से, इस तरीके से हम सारी लोइयों को अच्छे से चिकना चिकना बना लेते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमें सारी लोइयाँ बनाकर रेडी कर लेनी है। तो देखिए इसी तरीके से फ्रेंड्स हमने सारी लोइयाँ बनाकर रेडी कर ली हैं और अब हम आपको आगे की प्रोसेस करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए अब हमने ये बेलन लेनी है। बेलन पर थोड़ा सा हमने ऑयल ऐड की ऑयल लगाया है और ये हमने एक लोई ले ली है और उस पर इस तरीके से ऑयल लगाकर इसको अच्छे से बेल लेते हैं। अच्छे से ऑयल लगा लेते हैं और इसको अच्छे से बेल लेते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हमें इसको अच्छे से पतला बेल लेना है, हमें ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है और ना ही हमें ज़्यादा पतला करना है। और इस तरीके से तो देखिए फ्रेंड्स हमने इसको अच्छे से बेल लिया है, ना ही ज़्यादा मोटा ना ही ज़्यादा पतला। और एक चाकू की सहायता से हम इसको काटेंगे। इस पर दोनों तरफ ऑयल लगा लेते हैं और इस तरीके से हम इसको काट लेते हैं। तो हमें एक साइड से पतली काटनी है, इधर से ऐसे पतली पतली शेप में काटेंगे। और एक साइड आप चाहें तो इनको कोई भी शेप दे सकते हैं जैसा आप चाहते हो। तो फ्रेंड्स हम इसमें चौकोर साइज लेंगे। तो देखिए समचतुर्भुज साइज लेंगे। तो इस तरीके से हम आप चाहें तो तिरछी काजू कतली के टाइप में भी काट सकते हैं, जैसा आकार आप चाहते हो वैसे आकार में आप इनको काट सकते हैं। तो हम इस तरीके से हमने इनको काट लिया है और रेडी कर लिया है फ्रेंड्स। और इसको अब हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो इस तरीके से हम एक प्लेट में इनको ट्रांसफ़र कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हम इनको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है। इनका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग एंड टेस्टी लगने वाली है आज हमारी मठरी। इनको नमक पारा भी बोला जाता है। तो देखिए इसी तरीके से हम और बेल कर रेडी कर लेते हैं। इसी तरीके से हम सारियों को बेल कर और कट करके रख लेते हैं फ्रेंड्स। फिर उसके बाद हम इनको फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से हमने दूसरी लोई भी बेल दी है और इस तरीके से ही इसको कट कर लेना है। तो देखिए मैं इस तरीके से लंबा लंबा पतला पतला काटना है एक साइड से और एक साइड से चौड़ाई में काटनी है। तो देखिए मैं इस तरीके से हमने काट लिया और इसको भी हम एक प्लेट में निकाल देते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने पूरी एक प्लेट में मठरी निकालनी है। तो इस तरीके से ये हमारी बनकर रेडी हो चुकी है पूरी। तो फ्रेंड्स चलिए तो फ्राई करते हैं। तो हमने ये ऑयल रख दिया है, ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है और इसमें हम अपनी कटी हुई जो मठरी है वो ऐड कर देते हैं, जिससे कि अच्छे से फ्राई हो जाएंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम इसमें डाल देते हैं। ऊपर से डालना है थोड़ा सा, जिससे कि हाथ ना जले, तेल बहुत गर्म है। और इन्हें हम, हमें हाई फ्लेम पे नहीं, मीडियम फ्लेम पर फ्राई करनी है। और इस तरीके से हम इनको हल्का सा चला देते हैं। फिर इसको रखने के बाद में हम हल्का सा हो जाएगा तो फिर हम फिर से इसको चला देंगे। इस तरीके से हम पलट देते हैं इनको कुछ।
इस तरीके से चलाते हुए हम इनको फ्राई कर लेते हैं अच्छे से, इनका जब तक कलर हल्का सा ब्राउन नहीं हो जाता। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम इनको अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी मठरी को कम से कम चार से पाँच मिनट तक हमें फ्राई करना है। तो देखिए इनका कलर भी अच्छे से चेंज हो चुका है और हमारी मठरी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो हम इनको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो इस तरीके से, और इनका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग एंड स्वादिष्ट है। और आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको हमारी डिश कैसी लगी। So thank you friends, bye bye.